हालो फ्रेंड्स, वेलकम टू एसेच फेशन वर्ल्ड, आज की इस वीडियो में आपको सिर्फ दो सी लाई में बहुत ही शांदार सा डिजाइन सिखाने वाली हूँ, जिसको आप देखिए, बहुत पसंद आएगा सबको यह डिजाइन, चलिए स्टार्ट करते हैं, इसको बन ध्यान से देखिए, का दोनों तरफ से, रॉंग साड से भी हमारा डिजाइन बनता है, तो रैट साड से भी हमारा डिजाइन बनता है, इसलिए आपको बिडियो स्किपने ही कर नहीं है, पूरी देखनी है, तब ही आपको अच्छे से डिजाइन समझ में आएगा, चलिए स् जिसपे मैं अपने lifestyle बताती हूँ beauty और blog से related जिसका नाम है हिमाचली blogger and beauty लत्तु उस पर आप please एक बार visit जरूर कीजिएगा और उसको please subscribe जरूर कीजिएगा चलिए start करते हैं पहली row सीधी तरब से row 1 right side से तो यहां से देखिए पहला फंदा सीधा उतारा एक st चैसको हमने सीधा उतार लिया फिर एक फंदा मैं यहां पर slip करूँगी उसके बाद यहां से हम design को start करेंगे अब देखें यहां पर यह एक फंदा बनाएंगे इसको दो बार धागा गुमाते हुए हम सीधा पहला फंदे हमने इसको फंदा है अब यह शुरू के दो फंदे चोड़कर यहां से यहां तक हमने फिर से repeat करना है क्या करेंगे तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे दो बार धागा गुमाते हुए देखें एक दो तीन तीन फंदे हमने बनाए दो बार धागा घुमाते हुए और फिर दो फंदे हमने slip करने हैं तो सारी रो देखे हमने यही पांच फंदे repeat करते जाना है last में देखिए यह दो फंदों में एक फंदा मैं slip करूंगी और last के फंदे को मैंने सीधा बना लेना है अब बजाईए row 2 पर wrong side से दूसरी row उल्टी तरफ से ध्यान से देखिएगा पहला फंदा उल्टा उतारा फिर एक फंदा में आपर उल्टा बनाऊंगी आप जो तीन फंदे हमने दो बार धागा घुमाते हुए बनाये थे इन तीनों को हम पहले slip करेंगे तीनों फंदे slip कर लिए अब ये पहला दूसरा इन दोनों को देखिए इस तरह से हमने पकड़ना है तीन फंदों में दो फंदे इस तरह से पकड़ेंगे इस पहले वाले फंदे को छोड़ दिया इसको हम यहाँ पर आगे लाएंगे और ये दो फंदे हम पीछे लेगे अब तीनों को हमने उल्टा बना लेना है फिर दो फंदे उल्टे जो पीछे रो में हम slip कर रहे थे उनको हम यहाँ पर दो फंदे जो slip कर रहे थे उनको उल्टा बनाएंगे और तीन फंदे जो हम देखे दो बार धागा गुमाते हुए बना रहे थे इनको हमने पहले खोलना है इस तरह से फिर आप इन दोनों फंदों को इस तरह से पकड़ना है फिर ये फंदा हम आगे लाएंगे इसको देखें इस तरह से हमने आगे लाना है इस तरह से स्लाई में डाल देना है फिर तीनों फंदों को हमने उल्टा बना देना है फिर दो फंदे उसके बाद उल्टे तो सारी रो यही पांच फंदे हम रिपीट करेंगे तीन फंदों में हम इस तरह से डिजाइन डालेंगे फिर दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे लास्ट में भी आपके पास दो फंदे बचेंगे, दोनों को आपने उल्टा, आप देखें यही दो रो में हमारा डिजाइन पड़ता है, यही दो रो हम बनाते जाएंगे, और हमारा यह डिजाइन देखें कुछ इस तरह से बनता जाएगा, देखें कितना ब्यूटिफुल बन रहा है डिजाइन, यह देखें, और जब आप देखें इस डिजाइन से स्वर्टर को बनाओगे, तो आपकी बूल थोड़ी से इस डिजाइन में एक्स्ट्रा लगती है, आप कार्डिगन पर इसको बनाएए, जैकेट पर बनाएए, ब्लाउस पर बनाएए, अपने लि साइन को, कैसा लगा प्लीज एक कमेंट करके भी जुरूर बताईएगा, थैंक्स और राजिंग मिरते हैं नेक्स्ट वीडियो में, किसी और टुटोरिल के साथ, तब तक के लिए, बाबाई